अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। Data is the new oil, यानी कि डेटा जो है वो नया तेल है। जैसे सारी की सारी दुनिया इस वक्त तेल के पीछे पड़ी हुई है, इसी तरीके से अब फ्यूचर में दुनिया सारी की सारी डेटा के पीछे पड़ी होगी। अब जितना डेटा ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा आपको काम करना पड़ेगा उस डेटा से डिसीजन मेकिंग करने के लिए। अब वो जैसे बिलावल ने बोला है ना कि जितनी बारिश होती है उतना पानी आता है, ज़्यादा बारिश होगी तो ज़्यादा पानी आएगा, कम बारिश होगी तो कम पानी आएगा। सिमिलर इसी तरीके से जितना ज़्यादा डेटा होगा उतना ज़्यादा उससे सेंस बनाना मुश्किल होता है। अब data visualization एक टेक्निक है जो डेटा से सेंस बनाने के लिए हमें हेल्प आउट करती है। Data visualization के लिए काफ़ी टूल्स अवेलेबल हैं, एक का नाम है पाइथन, एक का नाम है आर। ये दोनों कोडिंग बेस्ड टूल्स हैं। फिर इसके बाद आपके पास ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस वाले टूल्स आते हैं, जिसके अंदर पावर बीआई है, एक्सेल है, Tableau है, and there are many other tools out there. इस कोर्स के अंदर हम Tableau को बहुत ही डिटेल में सीखने वाले हैं और आपको data visualization की सारी की सारी टेक्निक्स मैं सिखाने वाला हूँ। Tableau क्यों ज़रूरी है? क्योंकि more than I would say 70% of the industries in Pakistan are using Tableau. और इवन दो बिजनेस एनालिटिक्स के लिए या data analytics के लिए Tableau बहुत ही हाई कंप्यूटेबल या आप कह सकते हैं पावरफुल टूल है जो यूज़ किया जाता है। इवन दो इंडस्ट्रियल सेक्टर भी इसे ज़्यादा प्रेफर करते हैं as compare to coding based tools. Reason क्या है? कोडिंग को सीखने के लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस को यानी कि गुई को यूज़ करके यानी कि Tableau जैसे टूल को यूज़ करके आप बहुत ईजीली आसानी के साथ जल्दी में सीख जाएंगे। और इस पूरे कोर्स के अंदर आपको Tableau मैं शुरू से एंड तक सिखाने वाला हूँ। इवन दो मैं ये कहता होता हूँ कि आप अपना पीसी स्टार्ट करने से लेके एंड तक सीखेंगे कि Tableau क्या होता है, कैसे यूज़ करना है data visualization के लिए। आपने अपना पीसी ऑन नहीं किया हुआ, मोबाइल पे सुन रहे हैं तो अपना पीसी ऑन कर लें। अगर पीसी पे बैठे हैं तो होपफुली हमने यहीं से स्टार्ट करना है कि आपका पीसी ऑन हो गया। मेरा नाम है doctor Mohammad Ammar Tufail, I am a PhD in data science in agriculture और मैं पिछले पाँच साल से data science, data analytics, bioinformatics के अंदर काम भी कर रहा हूँ और पढ़ा भी रहा हूँ। अगर आपने और भी कोर्सेज हमारे एक्सप्लोर करने हैं तो आप codanics डॉट कॉम पर जाएँ, वहाँ पे जाके आप सब कुछ देख सकते हैं। लिंक आपके सामने मैं अभी आपको दिखाता हूँ। आपने क्या करना है, गूगल पे जाना है, यहाँ पे लिखना है codanics डॉट कॉम या codanics लिखेंगे, ये वेबसाइट आपके पास ओपन हो जाएगी। इस कोर्सेज़ के ऊपर आपने क्लिक करके हमारे जितने भी कोर्सेज़ हैं यहाँ पे अवेलेबल हैं, you can explore those courses. आप पाइथन भी सीख सकते हैं, एआई भी सीख सकते हैं और बहुत ज़्यादा और भी कुछ सीख सकते हैं। ठीक हो गया। तो अब हम स्टार्ट करेंगे कि Tableau होता क्या है, किस लिए यूज़ होता है, कौन सा वर्जन इसका आपने इंस्टॉल करना है और किस तरीके से आपने इसको यूटिलाइज़ करना है। और प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को भी एक्सप्लोर करें। वो कैसे करना है, आपने गूगल पे जाना है अगेन, यहाँ पे लिखना है codanics और साथ में लिख देना है यूट्यूब, तो आपके सामने ये पहला ही हमारा चैनल आ जाएगा जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। और प्लीज़ इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमारी प्लेलिस्ट को एक्सप्लोर ज़रूर करें because we are uploading a lot of videos. अभी तक हमने तकरीबन 1600 प्लस जो वीडियोज़ हैं वो अपलोड कर दी हुई हैं। Your supports, your support matters a lot.
See you in the next video, जहां पे हम Tableau को बिल्कुल सिरे से शुरू करने वाले हैं। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा।